स्टाल वाट्स स्कूल ने मनाया बेटी दिवस स्टाल वाट्स वर्ल्ड स्कूल में बेटी दिवस बड़ी धूम-धाम से मनाया गया इस कारिक्रम में मुख्य दिथी, रूपन दिलन, एसोसियेट प्रोफेसर और मनो विज्ञान विभागाध्यक्ष, सुपनन्दन, सहायक आयुक्त राज्यकर, GST PCS अधिकारी, वीना अरोडा, भारत आइकॉंडो की उपाध्यक्ष, दृष्टी नंदा, मास्टर शेफ S4 की शिखा सरीन, फिटनेस ग्रूप आफ, रिस्टार्टर्स की प्रबन्य देशक, मिनाक्षी जोरा, प्रामर्श दाता, ग्रूमिंग और व्यक्तितव विकास कोच उपस्थित थे इस कारिक्रम में उपस्थित सभी अतिथी, बेटियों के लिए बहुत बड़ी मिसाल थे जिन्होंने संघर्श पून, रा को पार करते हुए, सामाज में अपना एक विशे स्थान बनाया है इनके साथ साथ, महिला शेत्र में, महान रही हस्तियों में, मैरिकों, फोगाट सिस्टर्स, राधिका गुपता, मलाला आधी के जीवन पर भी प्रकाश डाला गया स्कूल की छात्राओं ने, रंगा-रंग संस्कृती प्रस्तुतियां देकर, सभी का मन मोह लिया पारंपरिक और आधूनिक दोनों प्रकार के, नृत्यों ने दर्शकों को मंत्र मुग्द कर दिया लड़कियों की आत्मरक्षा पर अधारित और अपने अधिकारों के प्रती जागरित करते हुए, इस प्रकार के नाटकों की प्रस्तुति भी दी गई इस दोरान प्रिंसिपल मनीशा धानुका ने लड़कियों की शिक्षा पर जोर देते हुए, सबी अभी भावकों को बेटियों को बेटों के बाराबर अफसर प्रदान करने की अपील की उन्होंने कहा कि बेटी कुद्रत का एक उपहार है और इनको सम्मान देना चाहिए जो बेटी को पहचान देता है वही मातापिता महानुका आज हम डाउटर्स ट्रीट कर रहे हैं जो की कल है अचली और इसमें हम बढ़न जो महिला हैं जो नोरब आपने पीलस्यर में अपने पीछिष में घाए और इसमें हम विभन जो महिला हैं जो पने पाद European में को 이ुके हमेस्ट टरीश में एक्सेल गरें निट जी सिख रए जो MasterChef राई है है जम मांस्ट मांस्टर दाऊजा या को अ चुम में सिखा सरीं इसे ब्लिट ऑस्ट जा शुर डुल who is head of the department of psychology university then we have Veena Roraji who is a Paralympic player and she is vice president of Indian Taekwondo and the sixth person whom we are going to honor is Dr. Meenakshi Jaurabh she is from Vicky Plo, Jaipur and she is a wellness coach and she is a counsellor as well so this is what we are going to honor today we are going to honor today and today is a talk show where how the daughter should be brought up there are 70 speakers, children who are speaking from the age group from 4 years to 16 years so basically for children to make a good speaker there is a platform for parents what is the relation between a parent whether it is father or daughter mother and daughter one is an important platform that is how the daughter's surprise how the daughter's surprise should be brought up and how the daughter's surprise and how each child is who has a daughter is being taken to the family झाल झाल